मैं कभी बात की तो पर हिंदुत के दावे का मतलब क्या निकला जब साधुऊंकी हत्याइं हो रही हूँ जब वरतों के गले कट रहे हूँ और वलातकारियों का पता नहीं लग रहा हो तो हिंदुत का एजेंडा और विकास का एजेंडा ये दो बाते हैं जो प्रोजेक्शन अब देश में नरेंदर भॉदी जी ने अपना करने की कुशिश किये। मैं उनको 73 से जानती हूं। मुझे उनके वारे में अच्छी तरह से मालूम है। मैं ऐसा मांती हूं कि नरेंदर भॉदी जी विकास पुरुष नहीं है। विनाश पुरुष है। और उन्होंने गुजरात का विनाश किया है और वो जो GDP का दावा कर रहे हैं वो फर्जी है वो जो BPL का दावा कर रहे हैं कि बिलो पावर्टी लाइन लोगों की संख्या यहां घटी है मैं नरेंद्वोधी को कहूंगी कि मेरे साथ वो एक डाओं में चले जहां BPL की लिस्ट बनी है और मैं उनको बताऊंगी कि वो लिस्ट कितनी फर्जी है बिलो पावर्टी लाइन से उपर लोग उठ गए हैं यह पूरा का पूरा मामला फर्जी है और यह दिखाने के लिए कि गुजरात ने बहुत विकास किया है मेरे मुझे जानकारी हुई है कि गुजरात इन तो ना पहले ड्राम ओबर ड्राफ्ट न था ठीक दुगना हो गया है तो विकास कहां हुआ विनाश हुआ इस तरी भी असुरक्षत हुई और हिंदू और मुसल्मान दोनों भाइवीत रहे तो लोग नोडर कहां हुआ इसलिए ना हिंदुत्वत ना रोटी ना राम ना रो आज के लिए अपना कंसरन तो रखता है यार वरीड और मैंने मैं आपको बताओं ऐसा शोग और ऐसा भाई पतला ग्रीफ और फियर मैंने खुद गुजरात में नहीं देखा कभी मैं तो आश्यरी चक्रित हूं कि यह नरेंद्य नोदी निक्या कर दिया इसलिए मैंने उनक